निश्चित समाकलों में प्रतिस्थापन, substitution in the definite integral. जिस तरह अनिश्चित समाकलों में चर को परिवर्तित किया जाता है, ठीक उसी प्रकार निश्चित समाकलों में भी चर को परिवर्तित किया जाता है। साथ ही साथ चर की सीमाओं को भी परिवर्तित किया जाता है। तो इस प्रकार हम आगे देखेंगे कि निश्चित समाकलन में प्रतिस्थापन किस प्रकार करते हैं और किस प्रकार प्रश्नों को सरल करेंगे। आइए चलते हैं।
प्रश्न दिया गया है, निम्न के मान ज्ञात कीजिए। Integration zero to one tan inverse x tan inverse x d x upon one plus x square. इस प्रकार के प्रश्न हम पहले हल कर चुके हैं, बस अंतर यह है कि इसमें अब लिमिट दे दिया गया है। तो प्रतिस्थापन विधि का उपयोग करेंगे और हम यह मान करके चलेंगे कि tan इनवर्स x जो है ये t के बराबर है। अब जब दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे tan इनवर्स x का, तो मिल जाएगा one upon one plus x square और dx equal to d t. अब जो लिमिट है वो भी चेंज हो जाएगा। ये लिमिट x के लिए है, अब हमें लिमिट किसके लिए निकालनी है, t के लिए लिमिट निकालनी है। तो जब x इक्वल टू जीरो, ये वाली कंडीशन, तो t equal to tan inverse x के स्थान पर जीरो रखना है। तो tan इनवर्स जीरो का मतलब है tan जीरो डिग्री के लिए tan का मान जीरो आता है। और जब x इक्वल टू वन है, x इक्वल टू वन, तब t equal to tan inverse one. अब tan का अगर आप टेबल देखें तो tan 45 डिग्री या पाई बाई फोर रेडियन के लिए वन मिलता है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे पाई बाई फोर। तो अब लिमिट बदल चुकी है, इसलिए integration zero to one tan inverse x upon one plus x square d x equal to zero to pi by four, ये वाली लिमिट जीरो से अब pi by four, d x upon one plus x square equal to d t, ये डी टी, और tan इनवर्स x को हमने माना है t, तो ये आ जाएगा t डी टी। अब t का समाकलन टी स्क्वायर अपॉन टू, और अब लिमिट अप्लाई करनी है zero to pi by four. आगे सॉल्व करते हैं, वन बाई टू तो कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा, और फिर एक बार t के जगह में पाई बाई फोर रखेंगे और t का स्क्वायर है तो ये पाई बाई फोर का स्क्वायर, फिर जीरो बाई टू का स्क्वायर सॉल्व करेंगे, मिल जाएगा वन बाई टू और ये आ जाएगा पाई स्क्वायर अपॉन सिक्सटीन और आगे मिल जाएगा आपको जीरो। तो इस प्रकार आपको मिल रहा है pi square upon thirty two. तो हमारे जो आंसर चाहिए था कि integration zero to one tan inverse x upon one plus x square d x equal to Pi square upon thirty two. यही वह उत्तर है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। इसमें दूसरा प्रश्न दिया गया है, zero to infinity sine of tan inverse x upon one plus x square d x, इसका मान ज्ञात करना है। तो पहले हम प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे और tan inverse x को हम t लेकर के चलेंगे। ये जो लिमिट दी गई है ज़ीरो टू इन्फिनिटी, ये x के लिए है। अब पहले इसको दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा one upon one plus x square d x equal to d t. जब x equal to zero था तो इस प्रकार t equal to tan inverse x और x के स्थान पर ज़ीरो, तो tan के टेबल में ज़ीरो डिग्री के लिए ही हमें ज़ीरो मान प्राप्त होता है। और जब x equal to infinity होगा, अर्थात t equal to tan inverse infinity, ये जो है ये पाई बाई टू रेडियन के लिए मिलता है हमें यह मान। तो इस प्रकार जो लिमिट है वो बदल गई, zero to infinity sine of tan inverse x upon one plus x square d x. देखिए d x upon one plus x square, इसको हम लोगों ने लिखा है d t. Limit zero to infinity थी, वो zero to pi by two change हो चुकी है, तो zero to pi by two. अब sine of tan inverse x और टेन इनवर्स एक्स को हमने मान लिखा है टी, तो ये आपको मिल जाएगा साइन टी डी टी। अब साइन टी का जब आप समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा माइनस कॉस टी, और फिर इसमें हम लिमिट अप्लाई करेंगे, अपर लिमिट है pi by two, lower limit है ज़ीरो। तो इस प्रकार आपको मिल जाएगा minus cos pi by two, फिर माइनस साइन और फिर again minus cos zero degree. Solve करेंगे तो आपको मिल जाएगा minus cos pi by two plus one, और कॉस पाई बाई टू होता है ज़ीरो, तो ज़ीरो प्लस वन, तो इस तरीके से हमें मिल रहा है integration zero to infinity sine of tan inverse x upon one plus x square d x equal to one. तो ये दिए गए समाकलन का हल है या उत्तर है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। इसमें अगला प्रश्न दिया गया है integration one to two x square minus one upon x का power four plus one d x. तो इस प्रकार के प्रश्न हमने सरल किए हैं और इसमें हम ये करते हैं कि अंश और हर में एक्स स्क्वायर से भाग दे देते हैं। तो integration one to two x square upon x square करेंगे तो मिल जाएगा वन, और फिर ये one upon x square, x का पावर फोर को एक्स स्क्वायर से डिवाइड करेंगे मिल जाएगा x square plus one upon x square और फिर डी एक्स।
हर में जो हमें राशि दिखाई दे रही है, इसे हमें पूर्ण वर्ग बनाने का प्रयास करेंगे। One minus one by x का स्क्वायर है और डिनोमिनेटर में एक्स स्क्वायर है प्लस इसमें यदि टू ए बी कर दें और ये बी का स्क्वायर तो दिया हुआ है, एक्स और एक्स कैंसिल हो जाएगा, अल्टीमेटली टू आया। इसका मतलब ये कि पूर्ण वर्ग बनाने के लिए हमने इसमें दो जोड़ा है तो हम दो घटा देते हैं। अब देखिए यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो पद है ये हमें पूर्ण वर्ग दे रहा है। Integration one to two one minus one by x square upon x plus one by x का स्क्वायर माइनस टू, या टू को हम लिख सकते हैं स्क्वायर रूट टू का स्क्वायर। अब यहाँ पर हम प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे और लिखेंगे कि माना x plus one by x equal to t. दोनों पक्षों का अवकलन करते हैं, इसका अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा एक, इसका अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा एक बटे एक्स स्क्वायर और फिर dx equal to d t. अर्थात ये इसमें dx और इसमें भी ये dx छूट गया था। हाँ, अब देखिए कि one minus one by x square d x, इसको हम लिख सकते हैं dt। अब हमें लिमिट भी चेंज करना है, ये limit one to two x के लिए था, अब हमें टी के लिए निकालना है। अब टी के लिए निकालना है तो जब x इक्वल टू वन तब t इक्वल टू एक्स के स्थान पर एक रखना है, तो एक धन एक बटे एक बराबर दो, और जब x बराबर दो है तो t बराबर दो धन एक बटे दो, इसको सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा फाइव बाई टू। तो अब हमें जो फल जो फलन दिया गया था ये समाकलन एक से दो, ये x का वर्ग ऋण एक बटे x का घात चार धन एक dx। अब चूंकि हम चर राशि को बदल रहे हैं, वेरिएबल चेंज कर रहे हैं, तो लिमिट भी चेंज हो जाएगा। लिमिट था वन टू टू, तो ये limit two to five by two हो जाएगा, two to five by two. और फिर देखिए one minus one by x square d x, इसको हमने माना है डी टी, हमें मिला डी टी, और इस राशि को हमने माना था टी, तो ये मिल जाएगा टी स्क्वायर फिर माइनस रूट टू का स्क्वायर। तो ये इसको जब सरल करेंगे तो ये सूत्र आपको पता है, integration d x upon x square minus a square equal to one upon two a log of x minus a upon x plus a. इस सूत्र का उपयोग करेंगे तो ये हमें मिल जाएगा वन अपॉन टू, ए के स्थान पर है रूट टू, फिर log of x minus a, x के स्थान पर है टी, टी माइनस ए और ये टी प्लस ए, और फिर यहाँ पर लिमिट अप्लाई करेंगे, ये है two to five by two. तो पहले टी के स्थान पर ये जो राशि है तो अभी t के स्थान पर हम पाँच बटे दो रख करके आगे सरल करेंगे। तो one by two root two log of five by two minus root two upon five by two plus root two, फिर minus sign log of two minus root two upon two plus root two. पहले इसको सरल कर लेते हैं तो मिल जाएगा one upon two root two log of five minus two root two upon five plus two root two. और फिर ये माइनस के फॉर्म में है, तो जैसा कि आपको पता है कि log m minus log n equal to log of m by n ये होता है। तो इसलिए यहाँ पर हम सीधा इसको गुणा करके इसको अंश को हर में और हर को अंश में लिख देते हैं। तो two minus root two upon ये ऊपर चला जाएगा two root two, two plus root two. अब इसको पहले मल्टीप्लाई करते हैं फिर आगे सॉल्व करेंगे। तो one by two root two log of पाँच से दो का गुणा करेंगे तो मिल जाएगा दस, पाँच से वर्गमूल दो का गुणा करेंगे तो मिल जाएगा पाँच वर्गमूल दो, फिर ऋण दो वर्गमूल दो का गुणा दो से करेंगे तो मिल जाएगा चार वर्गमूल दो, फिर ऋण और धन का गुणा ऋण, दो वर्गमूल दो और वर्गमूल दो का गुणा दो और दो चार। इसी प्रकार पाँच और दो का गुणा दस, पाँच और ऋण वर्गमूल दो का गुणा ऋण पाँच वर्गमूल दो, फिर दो दो चार वर्गमूल दो और फिर ऋण चार। आगे सरल करेंगे तो मिल जाएगा one by two root two log, देखिए दस में चार घटाएंगे मिल जाएगा छः और पाँच में चार घटाएंगे मिल जाएगा एक। इसी प्रकार दस में चार घटाएंगे मिल जाएगा छः और यहाँ पर आ जाएगा ऋण दो। तो ये राशि हमें मिल चुकी है, लेकिन इसे परिमेयकरण करके और सरल किया जा सकता है। तो चलिए आगे उसका परिमेयकरण करेंगे। Integration one to two x square minus one upon x का power four plus one d x के लिए ही हम इसे सॉल्व कर रहे थे, और यह है one upon two root two log six plus root two upon six minus root two.
तो इसे सरल करने के लिए हम परिमेयकरण करते हैं, हर के संयुग्मी के साथ गुणा व भाग कर देते हैं, ये आप जानते हैं। मिल जाएगा one by two root two log अंश में ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगाएंगे, ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B upon a square minus b square. आगे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा one by two root two log, ये मिल जाएगा thirty eight plus twelve root two upon thirty four. इसमें अंश में आप दो उभयनिष्ठ निकाल सकते हैं और हर में भी दो उभयनिष्ठ निकाल सकते हैं। तो इस प्रकार हमें मिल जाएगा one integration one to two x square minus one upon x का power four plus one d x equal to one upon two root two log nineteen plus six root two upon seventeen. तो ये जो मान हमें प्राप्त हो रहा है ये इस दिए गए फलन का समाकलन है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। Integration one to two three x upon nine x square minus one d x. इसमें हम पुनः प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे और टी स्क्वायर एक्स स्क्वायर को हम रिप्लेस करेंगे टी से, तो ये मिल जाएगा two x d x equal to d t. जो लिमिट है वो एक्स के लिए दिया गया है, तो जब एक्स इक्वल टू वन है तब टी इक्वल टू ये एक्स का स्क्वायर है, एक्स का स्क्वायर मतलब वन का स्क्वायर इक्वल टू वन, और जब एक्स इक्वल टू टू है तब टी का मान एक्स स्क्वायर और एक्स का मान है दो, तो मिल जाएगा दो का वर्ग बराबर चार। तो लिमिट जो है बदल गई, एक से अब चार हो चुकी है। तो इस प्रकार integration from one to two three x d x upon nine x square minus one. देखिए यहां से हम लिख सकते हैं x d x equal to d t upon two. ये जो थ्री है ये बाहर आ जाएगा और लिमिट भी चेंज हो जाएगा, वन टू फोर हो जाएगा। एक्स डी एक्स इसके स्थान पर हम लिखेंगे डी टी अपॉन टू और फिर नाइन टी एक्स स्क्वायर, इसका मतलब है ये नाइन टी माइनस वन हो जाएगा। थ्री बाई टू टोटली बाहर हो जाएगा और ये limit one to four integration में आएगा और डी टी अपॉन इसको हम लिख सकते हैं t minus one by nine, या फिर आप सीधे लिख सकते हैं नाइन टी माइनस वन। सरल करेंगे तो मिल जाएगा three by two log of nine t minus one upon nine और इसमें फिर लिमिट अप्लाई करेंगे वन टू फोर।
तो ये आपको मिल जाएगा three upon two into nine और फिर लॉग ऑफ टी के स्थान पर नौ रखेंगे तो नौ चौक छत्तीस, छत्तीस में एक घटाएंगे मिल जाएगा पैंतीस। फिर लॉग ऑफ नौ से एक का गुणा करेंगे मिल जाएगा नौ, नौ में एक घटाएंगे मिल जाएगा आठ, ये आठ। तो ये मिल गया तीन तिया नौ, तो एक बटे छः और लॉग पैंतीस बटे आठ। तो ये समाकलन एक से दो तीन एक्स डी एक्स बटे नौ एक्स का वर्ग ऋण एक, ये इसका मान है जो कि हमें सरल करने के लिए कहा गया था। अगला प्रश्न, integration one to two d x upon x into one plus log x का स्क्वायर। यहां पर भी प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे और लॉग एक्स को हम टी से रिप्लेस करेंगे। इसका जब अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा one by x d x equal to d t. Limit भी बदल जाएगी, ये लिमिट एक्स के लिए है। तो जब x इक्वल टू वन है तब t equal to log one और लॉग वन जीरो, और जब x इक्वल टू टू है तो t equal to log two. तो इस प्रकार जो समाकलन है एक से दो डी एक्स बटे एक्स एक्स धन एक्स गुना एक धन लॉग एक्स का वर्ग, ये दिया हुआ है। जब चर बदल रहा है तो लिमिट भी बदल जाएगी। लिमिट एक से दो था तो ये शून्य से लॉग दो हो जाएगा। देखिए dx अपॉन एक्स को हम लिख सकते हैं dt और फिर वन प्लस लॉग एक्स का स्क्वायर, तो ये वन प्लस लॉग एक्स को हमने माना है टी, ये इसका स्क्वायर आ जाएगा। अब इसे देखें तो ये zero to log two one plus t का power minus two d t है। सरल करेंगे तो मिल जाएगा वन प्लस टी का power minus two plus one minus one और ये जीरो टू लॉग टू। पहले इसको सरल कर लेते हैं तो ये ऋण चिन्ह है और ये वन प्लस टी का पावर माइनस वन, तो इसे आप one by one plus t इस प्रकार भी लिख सकते हैं और ये zero to log two minus common लेना चाहें तो कॉमन ले सकते हैं और नहीं तो रहने दीजिए। तो ये मिल जाएगा one upon one plus log two और माइनस और minus plus one upon one plus zero.
इसको सॉल्व करने पर मिल जाएगा आपको वन, तो ये मिल, ये हमें मिल रहा है वन माइनस ये वाला माइनस, फिर one upon one plus log two. तो ये इस दिए गए समाकलन का हल है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। तो फाइनल आंसर हम लिखेंगे integration one to two d x upon x into one plus log x का square equal to one minus one by one plus log two. ये इसका उत्तर। छठवें प्रश्न में दिया गया है कि सिद्ध कीजिए integration zero to a square root over one plus x upon a plus x upon a minus x d x equal to a into pi by two plus one. यहाँ पर हम प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे और यह लिखेंगे कि x equal to a cos theta. इस प्रकार का प्रतिस्थापन हम पहले भी कर चुके हैं, बस अंतर यह है कि इसमें लिमिट अप्लाई कर दिया गया है। दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो आपको मिल जाएगा d x equal to a sine theta और ये माइनस साइन और फिर ये डी थीटा। लिमिट जो है ये x के लिए दिया गया है, तो जब x equal to शून्य है तो हमें निकालना है थीटा का मान। तो cos theta equal to x upon a, x की वैल्यू है जीरो, जीरो बटे ए बराबर जीरो। तो cos के टेबल में किस एंगल के लिए जीरो मिलता है मान, तो वो 90 डिग्री के लिए मिलता है। तो आप लिखेंगे theta equal to theta equal to pi by two radian. और जब x equal to ए है तो इसका मतलब ये कि cos theta equal to a upon a equal to one. तो cos theta कौन से एंगल के लिए वन होता है, तो ये जीरो के लिए होता है। तो आप लिखेंगे theta equal to zero degree या जीरो रेडियन। यहाँ पर ये रेडियन है तो ये भी रेडियन में ही है। अब माना कि दिया गया फलन है ये, इसका समाकलन आई लिख रहे हैं zero to a square root over a plus x upon a minus x d x equal to limit zero to a है, इसके लिए लिमिट बदल जाएगी, ये pi by two to zero radian हो जाएगा, ये पाई बाई टू टू, फिर square root over a plus x, a plus x, x के स्थान पर हमने लिखा है, माना है कि ये ए कॉस थीटा है और ये a minus a cos theta, d x के स्थान पर हम लिखेंगे minus a sine theta d theta.
और जैसा कि आप जानते हैं प्रगुण से कि अगर ये जो साइन है इसे ऋण ऋण के जगह धन कर दिया जाए तो ये लिमिट भी बदल जाती है। तो इस प्रकार आप लिख सकते हैं limit zero to pi by two. देखिए अंश में ए है, इस पे भी ए है, ए और ए कैंसिल हो जाएगा, तो आप लिखेंगे square root over one plus cos theta upon one minus cos theta और a sine theta d theta. A जो है ये अचर पद है, बाहर आ जाएगा और ये zero to pi by two. One plus cos theta को हम लिख सकते हैं two cos square theta by two और हर में जो राशि हमें मिल रही है वन माइनस कॉस थीटा, इसे हम लिख सकते हैं two sine square theta by two और फिर ये साइन थीटा, साइन थीटा को हम लिख सकते हैं two times sine theta by two cos theta by two और फिर ये डी थीटा। आगे सरल करते हैं, integration zero to pi by two, ये टू और टू कैंसिल हो जाएगा, स्क्वायर रूट है और अंदर में स्क्वायर है तो हट जाएगा स्क्वायर रूट और ये हो जाएगा cos of theta by two upon sine of theta by two और फिर ये टू, अब ये जो टू है इसे, ये तो अचर राशि है, इसे बाहर ले आते हैं, sine theta by two cos theta by two d theta, ये साइन थीटा बाई टू और ये साइन थीटा बाई टू, ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, cos theta by two cos theta by two cos square of theta by two मिल जाएगा। तो ये two a integration zero to pi by two cos square theta by two d theta. अब इस ये जो टू है इसे हम अंदर ले आते हैं तो two cos square theta by two, तो फिर से इसे हम लिखेंगे zero to pi by two one plus cos theta d theta. अब इसका समाकलन करते हैं, ए एक का आ जाएगा थीटा, कॉस थीटा का आ जाएगा साइन थीटा और लिमिट अप्लाई करनी है zero to pi by two, a और फिर थीटा, थीटा के स्थान पर a pi by two plus sine theta, तो sine pi by two minus zero degree minus sine zero degree. तो इस प्रकार ये तो जीरो, ये भी जीरो, पाई बाई टू और ये वन, तो a into pi by two plus one. और यही हमें सिद्ध करने के लिए कहा गया था कि zero to a square root over a plus x upon a minus x d x equal to a into pi by two plus one, और ये सिद्ध हो चुका जो हमें सिद्ध करने के लिए कहा गया था। अगला प्रश्न है कि सिद्ध कीजिए ज़ीरो टू वन ई का power x upon one plus e का power two x d x equal to tan inverse e minus pi by four. तो यहाँ पर भी हम प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे और ये मान करके चलेंगे कि e का power x d x equal to t है। दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा ई का power x equal to t, दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा ई का power x d x equal to d t. ये जो लिमिट है ज़ीरो टू वन ये x के लिए है, लिमिट में भी परिवर्तन होगा। जब x equal to शून्य है तब t का मान क्या है, e का पावर x, और x के स्थान पर हमें क्या रखना है, शून्य रखना है, तो e का पावर ज़ीरो ये मिल जाएगा वन। और फिर जब x equal to one है तो t equal to e का power one equal to e, ये हमें नया लिमिट मिल चुका है। तो अब ज़ीरो टू वन ई का power x d x upon one plus e का पावर x और इसका स्क्वायर लिख सकते हैं। देखिए e का पावर x को हमने माना है t, तो e का power x d x equal to हमें मिल गया है dt। फिर वन प्लस ये हमने t माना है तो ये t का स्क्वायर और लिमिट भी बदल जाएगी वन टू ई, तो ये वन टू ई, ये है tan इनवर्स t। समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा tan इनवर्स t और ये वन टू ई, या फिर tan inverse e minus tan inverse one. और जैसा कि आपको पता है कि tan इनवर्स ई इसे तो हम सरल नहीं कर सकते, लेकिन tan जो है या tan का मान 45 डिग्री या पाई बाई फोर रेडियन के लिए हमें वन मिलता है, तो इसके स्थान पर हम लिखेंगे माइनस माइनस साइन, फिर ये पाई बाई फोर। तो इस प्रकार ये सिद्ध हो गया जो कि हमें सिद्ध करने के लिए कहा गया था। इसमें अगला प्रश्न दिया गया है integration one to six d x upon one plus square root three x minus two. इसे हमें सिद्ध करना है कि ये two minus two by three log five by two है। तो पहले हम ये मान करके चलते हैं कि ये one to six integration d x upon one plus square root over three x minus two ये है। वर्गमूल के अंदर जो राशि दी गई है उसका ही प्रतिस्थापन करेंगे और हम लिखेंगे माना three x minus two equal to t. दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा three d x equal to d t.
अब लिमिट भी बदल जाएगी। जब x equal to one था तब t equal to three into one minus two, तो थ्री माइनस टू वन। और जब x equal to six है तो t equal to three into six minus two, eighteen, eighteen minus two sixteen. अब हमें ये दोनों लिमिट मिल चुका है। तो इस प्रकार आगे हम लिखेंगे I equal to, यहां से आप लिख सकते हैं कि dx equal to d t upon three, ये वन बाई थ्री को मैं बाहर ले लेता हूं और ये d t one plus square root t. तो आगे सरल करने के लिए हम अंश और हर में वर्गमूल t का गुणा कर देते हैं, तो square root t one plus root t. अब यहां पर प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे, माना square root t equal to u, तो ये मिल जाएगा one by two root t d t equal to d u, या फिर d t upon root t equal to two d u. और यहां पर यह लिमिट है one to sixteen, one to sixteen. तो ये जो लिमिट है वन टू सिक्सटीन ये टी के लिए है। तो यहाँ पर भी परिवर्तन होगा, जब t इक्वल टू वन है तब हमें u equal to मिल जाएगा root one equal to one, और जब t इक्वल टू सिक्सटीन है तो u equal to मिल जाएगा square root sixteen equal to four. तो इस प्रकार हम जो सरल कर रहे हैं इसकी भी लिमिट बदल जाएगी, one by three, one to sixteen था तो ये मिल जाएगा वन टू फोर, और d, d t upon root t इसे आप लिख सकते हैं two d u, two d u, और फिर ये रूट टी है तो इसे आप लिखेंगे यू और फिर वन प्लस यू, और ये जो टू है इसे आप बाहर निकाल सकते हैं तो ये मिल जाएगा two by three one by four u d u upon one plus u. Two by three integration one to four, इसे आप लिख सकते हैं u plus one minus one upon one plus u d u. सरल करेंगे मिल जाएगा टू बाई थ्री, इन दोनों को अलग अलग कर लेते हैं तो u plus one upon u plus one मिल जाएगा वन, तो ये integration one to four one d u, फिर minus one to four integration one upon one plus u d u. Solve करते हैं टू बाई थ्री, इसको सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा यू, यू लिमिट है फोर टू वन, और फिर माइनस ये मिल जाएगा लॉग वन प्लस यू, इसकी लिमिट है अगेन वन टू फोर।
आगे सरल करेंगे तो मिल जाएगा टू बाई थ्री, यू के स्थान पर फोर रखेंगे, फिर यू के स्थान पर वन रखेंगे। फिर इसी प्रकार आगे log four plus one five minus log one plus one two, सरल सरल करेंगे तो फोर माइनस वन थ्री, ये थ्री और ये थ्री कैंसिल, मिल जाएगा टू, और फिर लॉग ये इसको हम लिख सकते हैं फाइव बाई टू। लेकिन ये जो टू बाई थ्री है ये पूरे पदों के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर भी एक टू बाई थ्री आएगा, ये टू बाई थ्री। तो अब हमें मिल गया two minus two by three log five by two, और यही हमें सिद्ध करना था कि integration one to six d x upon one plus square root over three x minus two, ये two minus two by three log five by two के बराबर है। तो इस प्रकार ये सिद्ध हो गया। प्रश्न दिया गया है कि यह हमें मान ज्ञात करना है integration zero to pi by two sine two theta upon sine का power four theta plus cos का power four theta d theta, ये हमें सरल करना है। तो इस प्रकार जीरो टू ये पाई बाई टू है और साइन टू थीटा को हम साइन टू थीटा ही रहने देते हैं, लेकिन साइन का पावर फोर थीटा, इसको हम साइन का पावर फोर थीटा लिखेंगे। अब कॉस का पावर फोर थीटा को आप लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर थीटा, और कॉस स्क्वायर थीटा के स्थान पर आप लिख सकते हैं one minus sine square theta का ये स्क्वायर। अब ये फिर डी थीटा, इस पद का वर्ग करते हैं, zero to pi by two sine two theta upon sine का power four theta plus one plus sine square theta और फिर माइनस टू साइन थीटा और ये डी थीटा। यहाँ पर ये साइन स्क्वायर थीटा है और इसका स्क्वायर करेंगे तो आपको मिल जाएगा साइन का पावर फोर थीटा। तो ये पद और ये पद ये दो बार है, तो आगे हमें मिल जाएगा zero to pi by two sine two theta upon two into sine का power four theta minus two sine theta plus one d theta. हम ये कोशिश करते हैं कि साइन यहाँ पर जो चर राशि है इसका गुणांक एक हो, तो पूरे हर में से दो को वैनिश निकाल लेते हैं। तो ये one by two zero to pi by two sine two theta upon ये आपको सिंपली मिल जाएगा साइन का power four theta minus sine theta plus one by two. अब यहाँ पर हम लिमिट चेंज करेंगे, और यह मानेंगे कि साइन स्क्वायर थीटा जो है यह टी के बराबर है। दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा two sine theta cos theta d theta equal to d t, और it is nothing but sine two theta, तो sine two theta d theta equal to d t. अब लिमिट भी बदल जाएगी, ये लिमिट है थीटा के लिए, और जब थीटा इक्वल टू जीरो है तो t equal to sine square या साइन जीरो इसका स्क्वायर निकाल लीजिए तो आपको मिल जाएगा जीरो। और जब theta equal to pi by two है तो t equal to sine pi by two का square, pi by sine pi by two one और वन का स्क्वायर वन। तो ये जो हम फलन सरल कर रहे हैं ये कुछ इस तरीके से परिवर्तित हो जाएगा। ये वन बाई टू लिमिट अब जीरो टू वन हो जाएगा, ये zero to one, sine two theta d theta equal to d t, ये मिल जाएगा डी टी, फिर अपॉन साइन का पावर फोर थीटा तो आपको मिल जाएगा t square sine theta that is t, फिर ये वन बाई टू। अब हर में जो राशि है इसे हम पूर्ण वर्ग बनाएंगे, ये one by two integration zero to one d t upon a square minus two a b, तो बी का स्क्वायर ऐड करना पड़ेगा और बी, बी का स्क्वायर, बी का स्क्वायर घटाना पड़ेगा, फिर ये वन बाई टू। देखिए यहां से लेकर का यहां तक का जो पद है ये हमें पूर्ण वर्ग दे रहा है। पहला ये one by two integration zero to one d t upon t minus one by two का स्क्वायर और one by two minus one by four तो आपको मिल जाएगा वन बाई फोर, और वन बाई फोर को आप लिख सकते हो वन बाई टू का स्क्वायर। इसे ध्यान से आप देखें तो आप समझ पाएंगे कि ये d x upon x square plus a square equal to one upon a tan inverse x upon a, ये इसका सॉल्यूशन होता है, ये इसी फॉर्मेट पर है। तो इस प्रकार आपको आगे मिल जाएगा वन बाई टू पहले से दिया गया है, फिर वन अपॉन ए, तो वन अपॉन ए और एक स्थान पर है वन बाई टू, फिर टेन इनवर्स एक्स, एक्स के स्थान पर है t minus one by two upon a और ए के स्थान पर है वन बाई टू। आगे सॉल्व करते हैं, ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, ये टू और ये टू, और हाँ यहाँ पर हमने लिमिट नहीं लिखा है, ये लिमिट लिख लेते हैं, ये जीरो टू वन, तो ये tan inverse two t minus one और ये अपॉन वन। अब यहाँ पर हम लिमिट अप्लाई करेंगे वन टू जीरो, तो पहले टी के स्थान पर वन रखते हैं तो मिल जाएगा tan inverse two into one two, two minus one one, one minus, और फिर टेन इनवर्स टी के स्थान पर शून्य रखेंगे तो शून्य ऋण एक, तो टेन इनवर्स माइनस वन।
तो टेन ऑफ या tan inverse of minus theta tan theta हो जाएगा। तो ये हमको मिल जाएगा tan inverse one plus tan inverse of one, तो tan pi by four radian के लिए हमें वन मिलता है। तो ये मिल जाएगा pi by four plus pi by four equal to pi by two. तो ये दिए गए प्रश्न का उत्तर है जो हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अब हम आगे देखेंगे कि निश्चित समाकलन में खंडशः समाकलन का प्रयोग किस प्रकार होता है, या फिर खंडशः समाकलन का उपयोग करने के बाद किस प्रकार हम उसमें सीमा लगाते हैं और सरल करते हैं।